अर्ष नियूस की सारी खबरें आप तक जिसकी उम्र 25 साल है जो कलेक्शन एजेंट है पुलिस को सिकाई दी के वहाँ एक कलेक्शन एजेंट है और 13 जनवरी की रात को वहाँ अपने इस खोटी पर अपने कारे ले जा रहा था तभी आट बसके पैंतार्स मिट पर वहाँ पिलर नमबर संक्या 115 परताम नगर के पास इस बीच तीन अग्याद देखती पास आए और उन्होंने जवरजश्ती मुवाइल फॉन और एक जाकेट लूट ली जाकेट के अंदर तीन लाख रुपे नगध रखे थे आगे डीसीपी ने बताए कि जब हाँ स्कूटी पर पिलर नमबर 115 परताम नगर के पास पोशा पास के पारक में चलो फॉन बापिस कर देंगे वैसे ही सिकायत करता लूटेरे के साथ उस पारक में पोशा जो परताम नगर में परता है वहां बैस पे बैठी गया वहां अपने सातियों से एक लूटेरा सिकायत करता का फॉन बापिस लाया और सिकायत करता को दे दिया जह भी इस बीस तीनों बापीस आये और गर्दल पे वार करके मुवाइल फॉन फिर से लूट लिया और जो जाकेट इस जिसमें तीन लाख उर्पे दे वह भी लूट ली और फरार हो गए पुलिस ने सिकायत करता के बियान पर मामला दर्ज किया था जिसकी प्राजमीर्शन के न टीम बनायी ती मने घटनाशल के आसपास कि लगें तमां चीशेटी टी फुटेज के अंदर आरोपियों को देखा गया जो की सिकायत करता के सिख़दी फुटे खुरत को दिखाई तेPe अपने गुप सुरतों के भी तेनात किया और आखिर गार 15 जनवरी को एक गुप सुस्रा प्राप्तुई के एक आरोपी जो लूट में सामिल है जिसका नाम विशाल है जिसकी उम्र 21 साल है वहाँ परताफ नगर में रहता है पुलिश ने गुप सुस्रा के अधार पर जाल बिचाया आरोपी को परताफ नगर से गिरफतार कर लिया जिसकी पैचान विशाल के रूप में हुई जिसकी उम्र 21 साल है जिसके पास से 40,000 रुपे नगज बरामत के जो की 3,000,000 रुपे का एक हिस्सा है आरोपी से पोश्टास की तो आरोपी ने अपना अपराइद कबूल किया साथी आरोपी ने बताया कि अपने दो साथी उमा और अरजून के साथ मिलकर 13 जनवरी की राद एक सिकायत करताओ को लूट लिया था वराल उमा और अरजून को पकड़ने का परियास जारी है आरोपी से की जारी है पोश्टास